दोस्तों अगर आप भी मानते हैं कि महिंदर सिंग धौनी ने जो ग्यांदवाजों पर हार का ठीक रा फोड़ा है वो ठीक है तो फिर कॉमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय दें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें लेकिन महिंदर सिंग धौनी ने इस हार के दो कारण बताए महिंदर सिंग धौनी ने पहला कारण बताया कि जो फरा आचर ने जो पारी खेली उसने पूरे मैच को बदल दिया अंतिम में उन्होंने जो 30-40 रन बनाए उसने पूरे मैच को पलट दिया अगर अंतिम ओबन में 30 रन ना जाते जो फराचर 4 छक्के ना मारते तो साइथ उनकी टीम जीच जाती वहीं उन्होंने अपने गैंदवाजों को भी इस हार के लिए दोसी ठेराया उन्होंने कहा कि इतने रन बनाने देना किसी भी टीम के लिए हार नहीं हो सकता है जब सामने बादी टीम 217 रन जैसा इसकोर बना बना लेती है तो फिर टीम का मनुवल टूट जाता है हाला कि उनकी टीम ने अच्छा ब्रदसन किया और 200 रन तक उनकी टीम भी पहुँच गई तो उसके लिए उनकी टीम को भी प्रोस्ताहित करते हैं क्या आपको लगता है जोफरा आचर की वज़े से ही मैं अच्छ पल्टा तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कॉमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय देना विलकुल ना भूलें